RiceDroid 10.2 का ऑफिशियल न्यू अपडेट आया हुआ है Mi 11X, Poco F3 और Redmi K40 के लिए। तो जैसे कि तीनों डिवाइस सेम ही है। बाकी अगर बात करें तो इसके दो बिल्ड्स देखने को मिलते हैं, हालांकि दोनों ही जी एप्स इंक्लूडेड बिल्ड हैं, बट एक कोर आता है जिसमें कोर वाले जो जी एप्स है वो आपको देखने को मिलेंगे, ज़्यादा नहीं मिलते हैं। बाकी एक आता है फुल, जिसमें फुल बिल्कुल जी एप्स इंक्लूडेड आपको देखने को मिल जाएगा, बट दोनों में जी एप्स इंक्लूडेड रहता है, एक में कम रहता है, एक में बिल्कुल फुल है। तो फुल वाला मैं इंस्टॉल किया हूँ। बाकी यहाँ पे कंप्लीट रिव्यू करने वाला हूँ क्योंकि बीच में पूरा रीबेस्ड किया गया था, वीडियो में लास्ट तक बने रहेगा। अबाउट फ़ोन के अंदर में आपको राइस you आई 4.0 कुछ इस तरीके का मिलेगा। नीचे जो है राइस ड्रॉइड का मिलता है, इंटरफेस कुछ इस तरीके का मिल जाएगा। एंड यहाँ पे जो है एंड्रॉयड वर्जन 13 है और राइस ओ एस जो कि आपका 10.2 मिल जाता है। सिक्योरिटी पैच फरवरी 2023 की है और कर्नल इसके अंदर नो कर्नल वाला जो है कर्नल देखने को मिल जाता है। अब अगर बात करें नेटवर्क एंड इंटरनेट की, तो सिम के अंदर चल के सबसे पहले प्रेफर नेटवर्क दिखाओ तो यहाँ पे आपको जो है थ्री जी, फोर जी और फाइव जी का मिल जाता है। वाईफाई कॉलिंग की अगर बात करें तो ये काम कर रहा है, यहाँ पे आप इनेबल कर लेना इसको। एंड हॉटस्पॉट के अंदर जाते हो तो यहाँ पे भी allow client to use VPN मिल जाएगा। बाकी आपको बैंड्स देखने को मिल जाते हैं फाइव गीगाहर्ट्ज़ तक के, तो ये भी बिल्कुल अच्छे से काम कर। प्राइवेट डीएनएस भी इसके अंदर देखने को मिल जाएंगे, कनेक्टिविटी चेक भी है। कनेक्टेड डिवाइसेस के अंदर ब्लूटूथ टाइम आउट मिल जाता है और वाईफाई टाइम आउट भी उसे वाईफाई के अंदर मिलेगा। बाकी इसके अंदर हमारा जो कास्ट है वो बिल्कुल अच्छे से काम कर रहा है, कास्ट को लेके कोई दिक्कत नहीं है। पर्सनलाइजेशन की बात करें तो यहाँ पे आपको काफ़ी कस्टमाइजेशन मिलती है। बटन के अंदर आपको click to person, screenshot, power menu के लिए दिया गया है, यहाँ पे एडवांस रिस्टार्ट ये सब इनेबल कर पाओगे। नीचे फिर वॉल्यूम बटन से रिलेटेड जो सेटिंग्स है वो सब देखने को मिलेगा। बाकी लॉक स्क्रीन के अंदर में मीडिया कवर आर्ट है और नीचे में बैटरी इन्फो मिल जाता है, शॉर्टकट्स दिया गया है और टैप टू स्लीप नीचे मिल जाएगा। Fingerprint authentication, vibration, error vibration, ripple effect है जिससे फिंगरप्रिंट अनलॉक एनिमेशन को ऑन ऑफ कर पाओगे। यहाँ से पावर मेन्यू के एक्सेस देना चाहते हो लॉक स्क्रीन पे नहीं, उसके लिए भी आपको लास्ट में मिल जाता है। मिसलेनियस के अंदर गेम स्पेस मिल जाता है, इन गेम कॉल के लिए भी दिया गया, ऑटो रिजेक्ट या आंसर का ऑप्शन मिल जाएगा, तो यहाँ से यूज़ कर पाओगे। बाकी गूगल सर्विसेज को ऑन ऑफ कर सकते हो यहाँ से। और पैरेलल स्पेस जो दिया गया है काफ़ी अच्छे तरीके से काम कर रहा है, इसमें कोई दिक्कत देखने को नहीं मिलती है। और फुल स्क्रीन ऐप यहाँ वाला यूज़ करना ज़्यादा बेटर है, वहाँ जो डिस्प्ले पे वाला किसी काम का नहीं, एक ही रहता है वहाँ पे। स्कारलेट सर्विसेज मिल जाती है, इसको इनेबल करने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पे कितनी सारी चीज़ें आपकी ऑफ हो जाएगी, इससे बैटरी भी आपकी काफ़ी बचती है। तो ये सारी चीज़ें आपको मिलेंगी। और स्मार्ट पिक्सल मिल जाता है, बर्निंग प्रोटेक्शन, ये सारी चीज़ें दी गई है। और सेंसर ब्लॉक पर पैकेज मिल जाएगा नीचे, फिर अनलॉक हायर एफपीएस गेम हो गया, unlimited photo storage and Netflix spoof हो गया, स्वाइप टू स्क्रीनशॉट मिल जाता है यहाँ पे। तो ये सारी चीज़ें मिलेगी। पॉकेट डिटेक्शन भी है और वेदर की सेटिंग्स यहीं पे मिलने वाली, क्यू एस सेटिंग्स की, लॉक स्क्रीन की, ये सब यहीं पे मिल जाता है। और अब चलते हैं नेविगेशन की तरफ। तो यहाँ पे आपको जो है टू बटन थ्री बटन नेविगेशन पे पिक्सल एनिमेशन को ऑन ऑफ करने के लिए भी मिल जाता है। तो ये मेन आपके बटन के लिए सेटिंग्स दिया गया, नेविगेशन बार को ऑन ऑफ कर पाओगे।
एंड नोटिफिकेशन में रिटीकर है, जिससे आपका नोटिफिकेशन स्लिम और का रिडिज़ाइन देखने को मिलेगा। नीचे टोस्ट टैप आइकन हो गया, ब्लर मीडिया मिल जाएगा बैकग्राउंड के लिए। एंड हेडसअप नोटिफिकेशन की सेटिंग्स यहीं पे मिल जाती है। बाकी सो क्लिप वर्ड ओवरले मिल जाता है, जिस भी कॉपी कुछ भी कर दो तो ओवरले आपको देखने को मिलता है एडिट एडिट करने के लिए। Blink flash light for incoming call भी यहीं पे है। और क्विक सेटिंग्स के अंदर आपको ये क्लॉक डेट एंड बैटरी की जो स्टाइल मिलती है क्विक सेटिंग्स के लिए दिया गया यहाँ पे। ब्राइटनेस सेटिंग्स के भी यहीं पे नीचे मिल जाएगा। हाइट की secure lock screen tile layout के लिए या फिर टाइल के जो एनिमेशन उसके लिए मिल जाएगा। क्विक सेटिंग जो स्टाइल है वो अगर आप चेंज करना चाहते हो, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे चेंज हो चुका है, तो ये भी यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, जो कि लेटेस्ट रोम पे सभी पे ज़्यादातर में आप देखने को ये मिल रहा है। तो यहाँ से स्टाइल चेंज कर पाओगे। और क्यूएस जो पेज है उसका ट्रांजेक्शन भी अगर आपको चेंज करना है तो वो भी आप यहाँ से चेंज कर पाओगे। जैसे कि देख सकते हो कुछ इस तरीके का चेंज हो चुका है, तो ये भी यहाँ पे देखने को मिल जाता है। और नीचे फिर फूटर के शॉर्टकट्स है जिसमें डाटा यूजेस मिल जाता है, नीचे क्लियर ऑल नोटिफिकेशन बटन देखने को मिल जाएगा। तो ये सारी चीज़ें मिलती क्विक सेटिंग्स में। साउंड के अंदर पल्स मिल जाता है, वॉल्यूम स्टेप है, स्क्रीनशॉट साउंड है, एडिप्टिव प्लेबैक देखने को मिल जाएगा यहाँ पे। और वॉल्यूम पैनल लेफ्ट करने के लिए है, टाइम आउट मिल जाता है, वॉल्यूम मीडिया आउटपुट मिल जाएगा एंड लास्ट में इन कॉल वाइब्रेशन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। वहीं स्टेटस बार की तरफ चलते हैं तो यहाँ पे स्टेटस बार आइकन मिलता है, इसी के अंदर वोल्टी आइकन भी हमें जो है इनेबल डिसेबल करने के लिए मिलता है। क्लॉक एंड डेट की सेटिंग मिल जाती है, यहीं से बैकग्राउंड इनेबल कर पाओगे क्लॉक का, तो ये बाय डिफॉल्ट डिसेबल रहता है तो इनेबल कर लेना यहाँ से। नीचे फिर नेटवर्क ट्रैफिक इंडिकेटर है और ओल्ड स्टाइल सिग्नल आइकन हो गया, फोर जी आइकन हो गया और combine signal by default enable रहता है, जिसकी वजह से आप देखोगे सिग्नल आइकन हाइड है, शो नहीं कर रहा था। इसको ऑफ करोगे जैसे ही सिस्टम यूआई आपकी एक बार रिस्टार्ट होती है, उसके बाद देखोगे सिग्नल आइकन भी यहाँ पे शो करने लग गया है। तो ये चीज़ आप कर लेना अगर आपको इनेबल करना है, सिग्नल आइकन शो करना है। रोमिंग इंडिकेटर है, बैटरी ब्लूटूथ बैटरी स्टेटस भी मिल जाता है, वाईफाई स्टैंडर्ड भी है। नीचे कुछ मीडिया जो आपको मिलते हैं, लोकेशन मीडिया, इन सबके इंडिकेटर को भी ऑन ऑफ कर पाओगे। डायनेमिक स्टेटस बार जो दिया गया इसके अंदर में और साथ ही साथ नेविगेशन बार के लिए भी दिया गया। तो आपके किसी भी ऐप के जो ऐप आप यूज़ करो उसके ऐप का जो बैकग्राउंड एक तरीके से डायनेमिक स्टेटस बार या नेविगेशन बार की बात करें तो इन दोनों में ही बैकग्राउंड ऑटोमेटिक अपडेट कर लेता हूँ उस ऐप के बैकग्राउंड के हिसाब से जो है यहाँ पे एडजस्ट हो जाएगा। अलग अलग कलर भी नीचे ऐसे मिल जाता है, सिल्वर या फिर dark status bar and custom logo भी आप लगा सकते हो इसके अंदर में स्टेटस बार में। और ये है बैटरी स्टाइल जो कि स्टेटस बार के लिए मिलती है। नीचे बैटरी बार मिल जाएगा और नीचे फिर tap to sleep, brightness control और क्विक पुल डाउन के लिए देखने को मिल जाता है। यूज़र इंटरफेस के अंदर आपको इसके अंदर काफ़ी कस्टमाइजेशन मिलती है। एम्बिएंट डिस्प्ले के लिए मिल जाएगा जिसमें ऑलवेज शो टाइम इन्फो आपका मिलेगा यहाँ पे। तो म्यूजिक टिकर भी है, हालांकि ऑलवेज ऑन काम कर रहा है, इसमें कोई दिक्कत नहीं, अच्छी तरीके से वर्किंग रहने वाला है। एज लाइटिंग भी वहीं पे है। और ये एम्बिएंट एओजी कस्टमाइजेशन जो दिया गया टेक्स्ट के लिए है, ये ऑलवेज ऑन डिस्प्ले पे ही काम करेगा, बट यहाँ पे टेक्स्ट को आप कस्टमाइज़ कर सकते हो कुछ भी लिख करके, तो उसके लिए जो है दिया गया है। तो ये चीज़ आपको मिल जाएगा। नीचे फिर चार्जिंग एनिमेशन है, यहाँ पे स्क्रीन ऑफ एनिमेशन है। और थीम इंजन के अंदर आपको लॉक स्क्रीन स्टाइल की सेटिंग मिलेगा। लॉक स्क्रीन क्लॉक का कलर आप चेंज कर पाओगे, यहीं पे मिल जाता है। And button spacing, bottom spacing हो गया, लॉक स्क्रीन क्लॉक का फॉन्ट हो गया, या फिर लॉक स्क्रीन क्लॉक का फॉन्ट स्टाइल चेंज करना है, डेट स्टाइल चेंज करना है तो उसके लिए भी आपको मिल जाएगा डेट फॉन्ट्स भी। और सेटिंग स्टाइल यहाँ पे मिलता है जिसमें अबाउट फ़ोन का जो पेज है उसको अगर आपको ऊपर रखना है बैनर पे तो इस तरीके से बिग बैनर है या फिर आपको नॉर्मल एक छोटा बैनर वाला भी मिलता है। तो बैक जैसे हम करेंगे तो आप देख सकते हो अबाउट फ़ोन ऊपर आप देखने को मिल रहा है, इस तरीके से बैनर आपको मिलेगा, उस पर अबाउट फ़ोन मिलेगा, तो ये आप कर पाओगे यहाँ से। और यहीं पे जो है आपको सेटिंग में कुछ टेक्स्ट भी एक देखने को मिलता है, हमेशा कुछ कुछ चेंज होता हुआ, तो भी मिलेगा। साथ साथ यहाँ पे सर्च स्टाइल चेंज कर पाओगे। रैंडम जो है यहाँ पे दिया गया इमेज चेंज करने के लिए हेडर जो इमेज वहाँ पे मिला है बैनर, उसका इमेज रैंडम चेंज होगा। और इस वाले को इनेबल करने के बाद जो हेडर जो टेक्स्ट है इस पर आप कुछ भी लिख सकते हो, जो कि वहाँ पे अभी लिखा हुआ दिखा रहा है उसकी जगह रिप्लेस हो जाएगा। यहाँ पे आप जो है देखोगे तो कुछ भी आप लिख सकते हो, जैसे कि मैं यहाँ पे लिखा था आपको दिखा दो, आप देख सकते हो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है। और बैकग्राउंड इमेज भी यहाँ पे चेंज होती रहता है, अभी तो चेंज नहीं बस थोड़ी थोड़ी देर में चेंज होती रहेगा। और ऊपर आप देख सकते हो the sun is up, इस तरीके से जो है आपको यहाँ पे टेक्स्ट भी देखने को मिलता रहेगा। तो ये सभी सेटिंग्स के लिए आपको मिल जाता है यहाँ पे। और अभी फ़िलहाल मैं इसको डिफ़ॉल्ट पे कर देता हूँ। बाकी अगर बात करें तो यहाँ पे मेन सेटिंग्स का स्टाइल चेंज करना है तो उसके लिए भी लास्ट में आपको यहाँ पे मिल जाते हैं, काफ़ी सारे स्टाइल दिए गए हैं। तो एक मैं यहाँ पे चेंज करता हूँ और आपको दिखा दूँ इसके अंदर। तो मेन जो हमारी सेटिंग्स है उसका स्टाइल यहाँ पे आप देखोगे तो अब इस तरीके से देखने को मिल रहा है, अलग अलग कार्ड स्टाइल में सभी सेटिंग्स मिल रही। तो मेन सेटिंग का भी स्टाइल इसके अंदर वैसे चेंज कर पाओगे, पाँच छः स्टाइल दिए गए हैं जो कि यहाँ पे लास्ट में सेटिंग स्टाइल पे मिल जाता है, तो यहाँ से वो भी आप चेंज कर सकते हो। अब यहाँ पे बात करें सिस्टम स्टाइल की, तो एंड्रॉइड पी एनिमेशन अगर आपको चाहिए तो इसको इनेबल कर लेना, कुछ इस तरीके का एनिमेशन रहेगा। और फॉन्ट स्टाइल की अगर बात करते हैं तो फॉन्ट स्टाइल भी काफ़ी सारे देखने को मिल जाते हैं, प्रीव्यू भी है एंड सिस्टम आइकन पैक भी है, और यहाँ पे नेविगेशन बार स्टाइल भी है, पावर मेन्यू स्टाइल अगर आपको यूज़ करना है तो वो भी यूज़ कर पाओगे। बाय डिफॉल्ट कुछ इस तरीके का है, लेकिन यहाँ पे क्लासिक करते हो तो कुछ इस तरीके के देखने को मिल जाएगा। तो अलग अलग जो है चार पांच स्टाइल मिल जाते हैं, चार। एंड यहाँ पे सिग्नल आइकन स्टाइल भी काफ़ी देखने को मिल जाते हैं, सिस्टम सेप भी आपको मिल जाता है, आइकन सेप मिल जाएगा और वॉल्यूम स्टाइल भी मिलता है। डिफ़ॉल्ट आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके का वॉल्यूम स्टाइल मिलता है, बट यहाँ पे रियल में यूआई वाला करना है तो वो भी आप कर पाओगे इसके अंदर। ये जो है कुछ इस तरीके का देखने को मिलेगा। और राइस स्टाइल वाला करना चाहते हो तो राइस स्टाइल वाला भी यहाँ पे कर सकते हो। तो ये चीज़ें भी देखने को मिल जाती है। वहीं वाईफाई आइकन स्टाइल ये भी यहाँ पे मिलने वाला है। लास्ट में थीमिंग सेटिंग में यहाँ पे थीम स्टाइल मिल जाता है, अलग अलग कलर दिए गए या फिर कलर सोर्स अब आपको यूज़ करना है, होम स्क्रीन या लॉक स्क्रीन वॉलपेपर का वो यूज़ कर पाओगे, या कस्टम कलर लगाना चाहो तो वो आप यहाँ पे लगा सकते हो, तो ये आपको मिल जाएगा। बाहर में फिर फ्लोटिंग रोटेट बटन मिलता है, जो कि रोटेट करने के लिए फोर्टी फ्लोटिंग बटन देखने को मिलता है, लेफ्ट साइड में नीचे ऐसे देखने को मिलता है, तो उसको आप ऑन ऑफ कर सकते हो। अब यहाँ पे डिस्प्ले की बात करें तो एडेप्टिव ब्राइटनेस तो काम कर रहा है। लॉक स्क्रीन के अंदर में मीडिया कवर आर्ट मिल जाता है, double line clock, always on ये सब मिलेगा। डार्क थीम यहाँ पे है, प्योर ब्लैक थीम इनेबल करना तो यहाँ से इनेबल कर पाओगे। और नीचे night light, live display, colour ये सब काम कर रहा है, रोटेशन मिल जाता है। डिस्प्ले कटआउट यहाँ पे देखने को मिलता है, तो यहाँ से हाइड नोच आप कर पाओगे इसके अंदर में। और यहाँ पे जो नीचे फुल ऐप दिया गया, फुल स्क्रीन ऐप, इसको इग्नोर मारना, लेना इसके अंदर जो है उसका यूज़ करना। एंड टैप टू बैक मिल जाता है, विंडो जो कि ब्लर लेवल है उसके लिए मिल जाएगा, टैप टू स्लीप काम कर रहा है। डेस्कटॉप मोड भी दिया गया है, तो यहाँ पे आपको टीवी एंड पीसी से कनेक्ट करना है मिरर आपका डिस्प्ले, तो उसके लिए भी यहाँ पे दिया गया है, तो ये भी आप यूज़ कर पाओगे यहाँ पे टीवी से या फिर पीसी से कर सकते हो कनेक्ट।
अम्बिन डिस्प्ले भी है और पर ऐप रिफ्रेश रेट मिल जाता है। बाकी मैनुअल रिफ्रेश रेट यहाँ पे चेंज करने के लिए नहीं मिलता, टाइल से ही आप चेंज कर पाओगे। हाई ब्राइटनेस मोड भी डिस्प्ले में दिया गया। बाकी वॉलपेपर स्टाइल के अंदर वॉलपेपर यहाँ पे हालांकि दो तीन मिल जाते हैं। यहाँ पे जो मैं ये दो दिखा रहा हूँ ये तो इसके अंदर मिलते हैं, बट डिफ़ॉल्ट ये वाला सेट रहने वाला है यहाँ पे। और वॉलपेपर बेसिक कलर मिल जाता है, Themed Icon का टोगल नहीं मिलता, कस्टम वाला दिया गया। तो यहाँ पे लॉन्चर वाला आइकन मैं आपको डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा, तो उसको इंस्टॉल कर लेना। और ऐप्स की तरफ चलते हैं तो यहाँ पे हालांकि असिस्टेंट काम कर रहा है और इसके अंदर लॉन्चर भी यहाँ पे सूसी लॉन्चर मिलता है। तो आइकन की ये सभी सेटिंग्स मिल जाएंगी। होम स्क्रीन की भी काफ़ी सारी सेटिंग्स मिलती है। हॉट सीट बैकग्राउंड हो गया, एक्सटेंडेड ग्लैंस वाला हो गया, एड ड्रॉयर मिल जाएगा, थीम्ड सर्च बार, ये सब आपको देखने को मिलेंगे यहाँ पे। एंड रिसेंट की सेटिंग्स हो गया, बाकी आपका मिसलिनस हो गया, टास्क बार हो गया, हैप्टिक फीडबैक आपको स्क्रॉलिंग पे मिल जाएगा रिसेंट के अंदर। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे मिलने वाली, हिडन एंड प्रोटेक्टेड ऐप भी मिल जाता है। तो ये सब आपको इसके लॉन्चर पे मिल जाएगा। नोटिफिकेशन बिल्कुल नॉर्मल है, कुछ यहाँ पे चेंज नहीं है। और बैटरी की अगर बात करते हैं तो बैटरी के अंदर थर्मल प्रोफाइल देखने को मिल जाएगा। एंड बैटरी यूजर्स यहाँ पे अगर बात करें तो ये आपको इसके अंदर पिक्सल वाला देखने को मिल जाएगा और ऊपर रीसेट स्टेट्स भी है। बाकी 24 आवर का भी बैटरी यूजर्स इनेबल कर पाओगे। बैटरी सेवर है, एडिप्टिव बैटरी मिल जाता है और नीचे बैटरी ऑप्टिमाइजेशन है और बैटरी टेम्परेचर देखने को मिल जाता है। बाकी बैटरी बैकअप की बात करें तो two hour fifty eighty percent brightness पे वीडियो प्ले करने के बाद नाइन्टी परसेंट बैटरी हमें इसके अंदर देखने को मिल जा रहा है। एंड साउंड एंड वाइब्रेशन में इंक्रीज रिंग वॉल्यूम मिल जाएगा। फ़ोन रिंगटोन लेआउट कुछ इस तरीके का रहेगा। मीडिया लेआउट जो है पूरा लेटेस्ट मिल जाएगा। और वाइब्रेशन हैप्टिक काफ़ी अच्छे तरीके से काम कर रहा है। रिंगटोन वाइब्रेशन पैटर्न कस्टम वाला भी आप लगा पाओगे इसके अंदर में। बाकी फिर पर वॉल्यूम कंट्रोल नीचे मिल जाएगा। चार्जिंग साउंड की चेंज करना तो भी आपको मिलेगा। M I sound enhancer, select scene, hi fi ये सब काम कर रहा है। क्लियर स्पीकर भी लास्ट में मिल जाता है। और एसेसिबिलिटी के अंदर वैसे आपको यहाँ पे एक्स्ट्रा डिम मिल जाता है। बाकी सिक्योरिटी की बात करें तो इसे तो इनक्रिप्टेड आएगा, बट डिक्रिप्ट करके मैं इंस्टॉल किया हूँ। और वैसे इसके अंदर आपको जो है पैटर्न साइज मिल जाता है। अगर आप पिन ऐड करते हो तो स्क्रैम्बल लेआउट भी देखने को इसके अंदर मिल जाएगा। तो फिलहाल मैं यहाँ पे पैटर्न ऐड किया हूँ। बाकी फिंगरप्रिंट की बात करूँ तो काफ़ी अच्छे से काम कर रहा है, रिस्पॉन्स अच्छा मिल जाता है। और फेस अनलॉक भी उसी तरीके से काम कर रहा है, रिस्पॉन्स इसका भी आपको काफ़ी अच्छा मिल जाता है। बाकी यहाँ पे सेटिंग सभी आपको मिल जाएगी, दिक्कत नहीं है। ऐप लॉक भी दिया गया है, तो यहाँ का ऐप लॉक यूज़ करना, लॉन्चर वाला यूज़ मत करना, सिक्योरिटी वाला यूज़ करना, ये ज़्यादा सिक्योर होता है। तो यहाँ पे ऑटो लॉक, टाइम आउट ये सब दिया गया है। और नीचे फिर सेफ्टी इमरजेंसी, डिजिटल वेलबींग मिल जाएगा। सिस्टम की बात करें तो लैंग्वेज के अंदर ऐप लैंग्वेज एक ही मिलता है। एंड यहाँ पे आपको जेस्चर के अंदर सिस्टम नेविगेशन मिलेगा। यहीं पे जो है आपका जेस्चर का पिल का लेंथ है, रेडियस कंट्रोल कर पाओगे, बैक जेस्चर हाइट हो गया, आईमी बटन स्पेस भी है जिससे कीबोर्ड के नीचे का स्पेस आप हटा सकते हो, बैक जेस्चर हैप्टिक भी मिल जाता है। तो ये सब देखने को मिलेगा। बाकी टू बटन नेविगेशन या थ्री बटन नेविगेशन यूज़ करना चाहो तो वो भी इसके अंदर देखने को यहाँ पे मिल जाता है। दोनों ही यानी कि तीनों ही अच्छे से काम कर रहे हैं। वाइब्रेशन भी काफ़ी अच्छा, हैप्टिक फीडबैक भी मिल जाता है, तो दिक्कत हालांकि यहाँ पे नहीं होगा। And press and hold power button में पावर मेन्यू, डिजिटल असिस्टेंट मिल जाता है। एंड यहाँ पे डबल टैप चेक फ़ोन है जो कि काम कर रहा है। बाकी आपका यूएसबी कॉन्फ़िगरेशन बाहर मिल जाएगा और अपडेटर देखने को यहाँ पे दिया गया है। तो ये सारी चीज़ें मिल जाती हैं। अब अगर एनिमेशन की बात करें तो एनिमेशन तो देखो बिल्कुल स्मूथ है, कोई भी लैग देखने को नहीं मिल रहा है। हालांकि यहाँ पे क्विक पैनल पे किसी पे ब्लूटूथ का जो टाइल है वो आपको यहाँ पे नॉर्मल ही मिलता है। और एडिट में जाते हैं, यहाँ पे अगर आप टाइल देखोगे तो काफ़ी टाइल देखने को मिल जाते हैं। रिफ्रेश रेट का भी है, एफ पी एस इन्फो का भी मिल जाता है, डॉल्बी का भी दिया गया, तो टाइल आपको काफ़ी सारे देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं। टाइल्स को लेकर हालांकि दिक्कत नहीं है। और इंटरनेट वाले टाइल्स के अंदर में उसे आपको हॉटस्पॉट देखने को मिल जाता है। और इसके अंदर स्क्रीन रिकॉर्डिंग की भी सेटिंग सभी देखने को मिल जाता है। और स्क्रीन रिकॉर्डिंग में क्या है, एनिमेशन लैग बिल्कुल भी नहीं होता, स्क्रीन रिकॉर्डिंग आपका काफ़ी स्मूथ रहने वाला है। और इसके अंदर अगर बात करूँ इसके कुछ टाइल के बारे में, जैसे कि इसके अंदर रिफ्रेश रेट का डिस्प्ले के अंदर कहीं पे नहीं मिलता है, तो टाइल्स के थ्रू ही आप इसका रिफ्रेश रेट चेंज करना ज़्यादा बेटर रहेगा। यहाँ से आप चेंज कर लेना या फिर पर ऐप जो रिफ्रेश रेट है उसके थ्रू करना। बाकी एफ पी एस इन्फो भी यहाँ पे टाइल पे ही देखने को मिल जाता है, तो यहाँ से अभी फ़िलहाल चेंज कर लेना। और ऐप ओपनिंग हालांकि इसमें कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल आप देख सकते हो स्मूथ ओपन हो रहा है, कोई भी यूआई लैग नहीं मिलता है, फास्ट है। और रिसेंट का भी स्टाइल कुछ इस तरीके का मिल जाता है, मेमोरी इन्फो नीचे मिल जाएगा। स्प्लिट स्क्रीन अगर यूज़ करते हो तो इसके अंदर भी कोई दिक्कत नहीं है, काफ़ी स्मूथ काम कर रहा है। तो यूआई एनिमेशन ये सब देखें तो ये काफ़ी अच्छा इसके अंदर मिल जाता है। और प्ले स्टोर यहाँ पे हमें सर्टिफाइड मिलता है, सेफ्टी नेट बिल्कुल पास आता है बाय डिफॉल्ट में ही, तो यहाँ पे आपका बैंकिंग ऐप विदाउट रूट भी यूज़ कर पाओगे। और कैमरा यहाँ पे ग्राफीन ओएस वाला प्री इंस्टॉल देखने को मिल जाता है, तो यहाँ पे जो है गूगल कैमरा इंस्टॉल कर लेना, प्री इंस्टॉल आपका ये जो ग्राफीन ओएस दिया गया इससे बेटर रहेगा आपका जी कैम। तो यहाँ पे जी कैम को मैनुअली इंस्टॉल कर लेना, लेटेस्ट अच्छे तरीके से काम कर रहा है, कोई दिक्कत यहाँ पे देखने को इसे नहीं मिलेगी। कुछ कुछ चीज़ें क्रैश कर जाती लेटेस्ट में अभी, बाकी आपका परफेक्ट काम कर रहा है। एंड यहाँ पे डॉल्बी एटमॉस काम कर रहा है, यहाँ पे एक्सट्रीम बैटरी सेवर का भी ऐप ड्रॉअर के अंदर भी दिया गया है। बाकी अगर बात करें गूगल फोटो के बारे में तो इसमें आपको अनलिमिटेड स्टोरेज मिल जाता है, इसको लेकर के भी कोई दिक्कत नहीं रहती है। अनलिमिटेड स्टोरेज हालांकि गूगल फोटो में यहाँ पे मिल जाएगा। और ये सभी एप्लीकेशन ही फिलहाल यहाँ पे मिलते हैं। अब बात करें कॉलिंग के बारे में तो वॉल्टी काम कर रहा है, कैरियर वीडियो कॉल का भी बग रहने वाला है, वाईफाई कॉलिंग काम कर रहा है। एंड प्रॉक्सिमिटी सेंसर ये भी अच्छे तरीके से बिल्कुल वर्किंग मिल जाता है, कॉल रिकॉर्डिंग में वर्किंग है, ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग में मिल जाता है। एंड ब्लूटूथ डिवाइस अगर यूज़ करते हो ईयरबड्स ये सब, तो इसके अंदर भी आपका मीडिया एंड कॉलिंग दोनों पे अच्छे तरीके से काम कर रहा है। And AnTuTu score six lakh sixty one thousand two hundred thirty two हमें देखने को इसके अंदर मिल जाता है। एंड सी पी यू थ्रोटल में 91% मैक्स परफॉर्मेंस मिली है। वहीं गिफ्ट स्कोर की अगर बात करें तो मैक्स में 2,75,000 देखने को मिला है और एवरेज स्कोर में 2,60,000 जो है देखने को मिला है। एंड गीकबेंच स्कोर लेटेस्ट 6 वाला यूज़ कर रहा हूँ। वहीं सिंगल स्कोर की बात करें तो 1030 मिल जाता है। मल्टी स्कोर के अंदर 3218 तक जो है देखने को मिल जाता है यहाँ पे। और एक चीज़ और आपको बता दूं कि इसके अंदर हैप्टिक फीडबैक काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाता है। स्क्रोलिंग पे भी मिलेगा जब भी आप एंड में जाते हो या फिर आप साइड जाते हो तो यहाँ पे स्क्रोलिंग काफ़ी ज़बरदस्त, यहाँ पे स्क्रोलिंग पे जो हैप्टिक फीडबैक है काफ़ी अच्छा मिलता है। साथ ही साथ आपको वो, वो हैप्टिक फीडबैक वॉल्यूम पैनल पे भी देखने को मिलेगा एंड ब्राइटनेस स्लाइडर पे भी देखने को मिलने वाला है। तो हैप्टिक फीडबैक इसके अंदर काफ़ी ज़बरदस्त हर जगह देखने को मिल जाता है। और अब अगर बात करें बूट एनिमेशन के बारे में तो इसका जो RiceDroid का बूट एनिमेशन है कुछ इस तरीके का मिल जाएगा, तो जैसा पहले था उसी तरीके से रहेगा, इसमें ऐसा कोई चेंज देखने को नहीं मिलता है।
और अब बात करते हैं गेम टर्बो के बारे में, इसका यानी कि गेम स्पेस। तो गेम स्पेस कुछ इस तरीके का रहेगा, मोड के लिए, पेस इन्फो के लिए, स्टे अवेक एंड नोटिफिकेशन के लिए मिल जाएगा। नीचे फिर रैम यूज ऐसे सब देखने को मिल जाता है। तो इस तरीके का जो है यहाँ पे गेम स्पेस रहेगा। ग्राफिक जैसे कि अनलॉक मिल जाता है नाइन्टी एफ तक का सेटिंग में दिया हुआ है, तो आप अनलॉक कर पाओगे। बाकी अल्ट्रा एच डी तक का अनलॉक मिलता है। स्मूथ एंड नाइन्टी एफ पे हालांकि खेल रहा हूँ। तो गेमिंग की भी अगर मैं बात करूँ तो गेमिंग भी इसके अंदर काफ़ी अच्छा मिल जाता है। रोम देखो ये काफ़ी अच्छा है। हाँ, video calling, carrier video call की बात करें तो अभी फिक्स नहीं मिलता, बट यहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ें आपके बिल्कुल परफेक्ट वर्किंग मिल जाता है। रोम स्मूथ मिल जाता है, हैप्टिक फीडबैक काफ़ी ज़बरदस्त है। वॉल्यूम पैनल, ब्राइटनेस स्लाइडर या फिर कहीं पे स्क्रॉल करते हो यूट्यूब या कहीं पे भी आप स्क्रॉल करते हो, काफ़ी अच्छा हैप्टिक फीडबैक इसके अंदर मिल जाता है। तो ये सारी चीज़ें भी देखने को मिल जाती हैं। तो रोम यहाँ पे काफ़ी अच्छा स्मूथ है और गेमिंग भी काफ़ी अच्छी देखने को यहाँ पे मिलने वाली। तो गेमिंग के मामले में भी मेरे हिसाब से दिक्कत नहीं होना चाहिए, गेमिंग भी यहाँ पे काफ़ी अच्छा तक मिल जाता। तो फिलहाल यही था आज की इस बिल्ड के अंदर में, इस वीडियो में। और वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे कर लीजिए ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिल जाए। Thanks for watching.